हाय, लास्ट के तीन वीडियोस में तीन अलग अलग थीम्स को कवर करने के बाद ये वीडियो हम थोड़ा डिफरेंट लेकर आए हैं। यहाँ पर हम हमेशा की तरह चार, पांच या छह कंपनीज को कवर नहीं करेंगे, बल्कि सिर्फ दो ही कंपनीज को कवर करेंगे। लेकिन ये दो कंपनीज ऐसे होंगी जिन्हें इन माई ओपिनियन हमारा पोर्टफोलियो डिजर्व करता है एंड जो वैल्यूएशन के मामले में भी बेटर प्लेस्ड हैं। एक ही पॉइंट मैं कहना चाहूंगा कि फ्यूचर में किसी बिजनेस में ग्रोथ क्यों हो सकती है, इसे जाने बगैर ना ही किसी बिजनेस में इन्वेस्ट करें एंड ना ही किसी बिजनेस को इग्नोर करें, क्योंकि बिना Reasons जाने अगर इन्वेस्ट करेंगे तो होल्ड नहीं कर पाएंगे एंड बिना Reasons जाने अगर इग्नोर करेंगे तो हम एक लॉन्ग टर्म सॉलिड स्टोरी को मिस कर सकते हैं। तो फर्स्ट टाइम व्यूअर्स को बताना चाहता हूं कि मेरा नाम सुशील है, मैं SEBI रजिस्टर्ड नहीं हूं, इसलिए मेरे ओपिनियंस को इन्वेस्टमेंट एडवाइस ना समझे एंड इस वीडियो को सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए ही कंसीडर करें। तो आज के वीडियो के जो स्पॉन्सर हैं उनके बारे में हम वीडियो के बिगिनिंग में ही बात कर लेते हैं in next 65 seconds, so that हमारे मेन रिसर्च वर्क को आप अनइंटरप्टेड वॉच कर सकें। तो मैं बताना चाहता हूं कि रिसेंट पास्ट में मार्केट में अच्छा बुल रन होने के बावजूद भी अगर किसी के पोर्टफोलियो ने अच्छे रिटर्न्स नहीं बनाए हैं, देन जिस तरह की अनसर्टेनिटीज अभी मार्केट में स्टार्ट हुई हैं due to geopolitics, stock market में रिटर्न्स जनरेट करना और भी मुश्किल हो सकता है। इसका कारण हमारा stock market में नया होना भी हो सकता है या हमारे पास किसी सॉलिड फ्रेमवर्क का ना होना भी हो सकता है। तो इसे ओवरकम करने के लिए हम Univest जैसे प्लेटफॉर्म पर ट्रस्ट कर सकते हैं। यहाँ stock recommendations directly SEBI registered research analyst से आती हैं with past record of 100% strike rate in long term investing, 90% strike rate in short term investing and more than 80% of strike rate in future and options. Recent में जो कॉल्स टॉप परफॉर्मिंग रही वो भी आपकी स्क्रीन पर है। Univest आपकी stock market में लर्निंग को भी बढ़ाएगा क्योंकि आपको पर्टिकुलर कॉल की रिसर्च रिपोर्ट भी प्रोवाइड की जाएगी। कॉल्स भी डायरेक्टली आपके व्हाट्सएप पर आ जाती हैं with entry and exit price. Plans भी बहुत ही अफोर्डेबल है with pricing starts at 174 rupees per month. In fact first five idea सबके लिए ही फ्री हैं। तो SEBI registered रिसर्च analyst द्वारा डायरेक्ट स्टॉक आइडियाज के लिए I would definitely recommend Univest. 75 to 80% discount आपको हमारे लिंक के थ्रू ही मिल जाएगा। Navratri स्पेशल एक्स्ट्रा discount के लिए आप coupon code SUSHIL80 यूज करें। तो link is in the description. तो let's get back to the discussion. इस कंपनी को जिसे हमने शॉर्टलिस्ट किया है वो प्रेजेंटली तीन डिफरेंट सेक्टर्स में ऑपरेट कर रही है एंड सबसे बड़ी बात ये तीनों को तीनों सेक्टर हाई ग्रोथ सेक्टर हैं। एंड इससे भी बड़ी बात यह है कि ये कंपनी उन सेक्टर्स में one of the leadership position hold करती है and there is a high probability कि फ्यूचर में डीमर्ज होकर यहां से तीन सेपरेट बिजनेस भी बने। तो जिन सेक्टर्स में ये कंपनी ऑपरेट करती है वो एक्चुअल में कितने हाई ग्रोथ हैं, तो उसके लिए हम इनका ग्रोथ फोरकास्ट देख लेते हैं। तो फर्स्ट वर्टिकल है रियल एस्टेट एंड इसमें भी ये कंपनी लग्जरी सेगमेंट में ऑपरेट करती है। तो लग्जरी रियल एस्टेट मार्केट की ग्रोथ फोरकास्ट का बात करें तो ये 21.8% के सीएजीआर से ग्रो कर सकती है बाय 2029, जो कि काफी हाई ग्रोथ है। दूसरा वर्टिकल इनका ईवी एंड ऑटो कंपोनेंट का है। तो इंडिया की ऑटो कंपोनेंट इंडस्ट्री की ग्रोथ को देखें तो ये प्रेजेंटली 9.8% के सीएजीआर से ग्रो कर रही है, जो कि डिसेंट ग्रोथ है। वेराज जो ईवी कंपोनेंट मार्केट है ये 22.1% के सीएजीआर से ग्रो कर सकती है बिटवीन 2020 टू 2030, जो कि काफी हाई ग्रोथ है। थर्ड वर्टिकल इनका एरोस्पेस एंड डिफेंस का है। तो डिफेंस इंडस्ट्री इंडिया में 14% के सीएजीआर से ग्रो कर सकती है बाय 2030। वेराज जो ग्लोबल एरोस्पेस कंपोनेंट मार्केट है इसमें इंडिया का शेयर 2023 में 1.5 बिलियन यूएस डॉलर था एंड ये 2027 में 4 बिलियन यूएस डॉलर्स हो सकता है, जो कि 28% के सीएजीआर की ग्रोथ है, जो कि काफी हाई ग्रोथ है। तो यहां से हमें यह पता चल गया कि जिन इंडस्ट्रीज में ये कंपनी ऑपरेट करती है वो one of the high growth industries हैं एंड इन इंडस्ट्रीज में ऑपरेट करने वाली कंपनीज के लिए टेलविंड बनी रहेगी अगले कई सालों के लिए। तो कंपनी का नाम रेमंड्स लिमिटेड है, जिसे फर्स्ट टाइम हमने ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई को कवर किया था एंड वहां से अप्रॉक्सीमेट 12% की गिरावट हो चुकी है। काफी सारे व्यूअर्स परेशान है कि कंपनी में एक्चुअल में पोटेंशियल है भी कि नहीं, तो मैं कहना चाहता हूं कि इस वाले वीडियो को देखने के बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे एंड ये भी पता चल जाएगा कि एक्चुअल में वैल्यू अनलॉकिंग कितनी हो सकती है। तो सबसे पहले आता है इनका रियल एस्टेट का बिजनेस, जिसमें ये aspirational, premium and luxury segment में ऑपरेट करते हैं। मास सेगमेंट में इनका फोकस नहीं है एंड मास सेगमेंट में मेरा भी इंटरेस्ट नहीं रहता है, क्योंकि यहां पर प्रॉफिट मार्जिन काफी कम रहते हैं। तो रियल एस्टेट बिजनेस के पास्ट रिकॉर्ड को देखें तो फाइनेंशियल ईयर 20 में इस बिजनेस से 176 करोड़ की रेवेन्यू जनरेट हुई थी एंड फाइनेंशियल ईयर 24 में जो रेवेन्यू जनरेट हुई है वो हुई है 1593 करोड़, जो कि फाइनेंशियल ईयर 20 के कंपैरिजन में 8 टाइम्स की ग्रोथ है। फ्रेंड्स, ये मत सोचिएगा कि यहां पर जो बेस ईयर लिया गया है यानी कि फाइनेंशियल ईयर 20 ये कोविड वाला पीरियड है, क्योंकि कोविड जो इंडिया में आया था वो फाइनेंशियल ईयर 21 के बिगिनिंग में आया था एंड कोविड का जो इंपैक्ट बिजनेसेस पर पड़ा था वो फाइनेंशियल ईयर 21 एंड फाइनेंशियल ईयर 22 में पड़ा था। वेराज अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें तो फाइनेंशियल 20 में जो एबिटा था वो सिर्फ था 13 करोड़ का एंड फाइनेंशियल ईयर 24 में जो एबिटा जनरेट हुआ है वो हुआ है 370 करोड़, जो कि फाइनेंशियल ईयर 20 के कंपैरिजन में 28 टाइम्स की ग्रोथ है। तो इस क्वार्टर में कैसी ग्रोथ हुई है, तो यहां हम देख सकते हैं कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इस क्वार्टर में 108% की ग्रोथ हुई है, जो कि अमेजिंग ग्रोथ है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जिसका हमारे पास आंसर होना चाहिए वो ये कि रियल एस्टेट बिजनेस फ्यूचर में कितना बड़ा पोटेंशियल रखता है। तो यहां हम देख सकते हैं कि जो प्रोजेक्ट्स अंडर डेवलपमेंट है एंड जो प्रोजेक्ट्स जिनमें अभी काम स्टार्ट होने वाला है, इसमें टोटल 32,000 करोड़ का रेवेन्यू जनरेशन का पोटेंशियल है, जो कि फाइनेंशियल ईयर 24 की रेवेन्यू के कंपैरिजन में 20 टाइम्स की ग्रोथ है। फ्रेंड्स, इस कंपनी का लाइफस्टाइल बिजनेस ऑलरेडी डिमर्ज हो चुका है एंड एक नई एंटिटी बन चुकी है रेमंड लाइफस्टाइल लिमिटेड के बारे में, इसलिए इस बिजनेस के ऊपर हम बात ही नहीं करेंगे। वेराज रियल एस्टेट बिजनेस जिसे हमने अभी डिस्कस किया है, बोर्ड ने इसका भी डीमर्जर अप्रूव कर दिया है एंड वो किया था फोर्थ ऑफ जुलाई 2024 को। तो रियल एस्टेट बिजनेस की नई एंटिटी का नाम होगा रेमंड रियलिटी लिमिटेड। तो जिन इन्वेस्टर्स के पास रेमंड लिमिटेड का एक शेयर होगा उन्हें रेमंड रियलिटी लिमिटेड का एक शेयर मिलेगा। तो जिस तरह से कंपनी की ग्रोथ हो रही है, जितना बड़ा रेवेन्यू का पोटेंशियल है एंड जिस तरह से इस इंडस्ट्री में ऑपरेट करने वाले प्लेयर्स को वैल्यूएशन मिल रही है, यहां हम देख सकते हैं कि डीएलएफ को 79.58% का पीई मिल रहा है, गोदरेज प्रॉपर्टीज को 80.81 का पीई मिल रहा है, ओबराय रियलिटी को 31.35, फिनिक्स मिल्स को 57.42। तो रेमंड रियलिटी को भी एक अच्छा पीई मिलेगा, 21 का इन माई ओपिनियन नहीं मिलना चाहिए। तो in my opinion Raymond Realty Limited 10,000 crore की मार्केट कैप से ज्यादा पर लिस्ट होनी चाहिए एंड मुझे लगता है कि ये मेरे कंजर्वेटिव एस्टिमेट्स हैं।
जबकि प्रेजेंटली पूरी कंपनी की मार्केट कैप ही 11,596 करोड़ है। उसका नेक्स्ट वर्टिकल इनका इंजीनियरिंग बिजनेस का है एंड उसमें जैसा कि हमने डिस्कस किया ही था, उसमें एक तो ये ऑटो एंड ईवी कंपोनेंट में ऑपरेट करते हैं एंड दूसरा एरोस्पेस एंड डिफेंस में। तो ऑटो एंड ईवी कंपोनेंट्स में इनके जो स्टार प्रोडक्ट्स हैं वो आपकी स्क्रीन पर हैं, जिसमें से स्टील फाइल्स ये इंडिया में नंबर वन पर आता है with sixty percent of market share. Ring gears ये भी इंडिया में नंबर वन पर आता है with fifty five percent of market share in passenger vehicles and forty five percent of market share in commercial vehicles. Steel files globally number one पर आता है, यहाँ पर टोटल वर्ल्ड की इंस्टॉल कैपेसिटी का 25% इनके पास है। एंड फ्लेक्स प्लेट्स में ये सोल डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर है with 25% of market share. Auto and EV components में more than 60% of revenue export से आती है। टॉप 15 ग्लोबल ऑटो ओईएम्स को ये अपने प्रोडक्ट सप्लाई करते हैं एंड प्रेजेंटली इनके पास 17 प्लांट्स हैं। Whereas aerospace and defence segment की बात करें तो एरो इंजन में यूज होने वाले 1200 प्लस पार्ट्स ये डेवलप कर चुके हैं। बल्कि 25 एरो कंपोनेंट मैन्युफैक्चरर्स इनके क्लाइंट्स हैं। बल्कि टॉप 3 ग्लोबल एयरक्राफ्ट इंजन मैन्युफैक्चरर्स को ये अपने प्रोडक्ट सप्लाई करते हैं, जिनका ओवरऑल मार्केट पर 88% ऑफ मार्केट शेयर है। फर्दर एरोस्पेस एंड डिफेंस के लिए हर दिन एक नया प्रोडक्ट डेवलप कर रहे हैं। तो इस पूरे इंजीनियरिंग बिजनेस ने फाइनेंशियल ईयर 24 में इस कंपनी ने 1800 करोड़ की रेवेन्यू जनरेट की है, जो कि रियल एस्टेट के कंपैरिजन में ज्यादा है, लेकिन एबिटा जनरेशन के मामले में रियल एस्टेट ज्यादा बेटर है। एंड क्वार्टरली रिजल्ट्स में भी देखें तो इंजीनियरिंग बिजनेस में 100% की ग्रोथ हुई है ईयर ऑन ईयर बेसिस पर। तो Raymond Ltd में जो इंजीनियरिंग का बिजनेस बच जाएगा, जिसमें ये सारे वर्टिकल्स आते हैं, उसमें किस तरह का पोटेंशियल है वो भी हम यहाँ पर देख सकते हैं। क्योंकि यहाँ पर हम प्रिसीजन ऑटो कंपोनेंट्स मैन्युफैक्चरर्स को देखें तो किसी को 46 का पी मिल रहा है, किसी को 58 का, किसी को 69 का एंड किसी को 83 का। वेयरएज एरोस्पेस में जो कुछ प्लेयर्स काम कर रहे हैं उन्हें किस तरह का पी मिल रहा है वो भी आपकी स्क्रीन पर है। डिफेंस इंडस्ट्री में जो प्लेयर्स ऑपरेट कर रहे हैं इनफैक्ट उन्हें भी काफी हाई पी मिल रहा है, जबकि जो रेमंड्स लिमिटेड का प्राइस टू अर्निंग है वो सिर्फ है 21.2। इन माई ओपिनियन ये जो इंजीनियरिंग बिजनेस Raymond Ltd में बच जाएगा ये भी मोर देन 10,000 करोड़ की मार्केट कैप डिजर्व करता है। एंड इसकी भी दो सेपरेट सब्सिडरीज बनने वाली हैं एंड ये ऑलरेडी अनाउंस हो चुका है, जिसमें जैसा कि हमने डिस्कस किया ही है, एक तो एरोस्पेस एंड डिफेंस को फोकस करेगी एंड दूसरा ऑटो एंड ईवी कंपोनेंट्स को। यहां से एक पॉइंट हमें क्लियरली पता चलता है कि Raymond Ltd में आज जो बिजनेस बचे हुए हैं उनमें मोर देन टू एक्स का पोटेंशियल है, लेकिन ये मेरी स्टडी है, कोई गारंटी नहीं है। फ्रेंड्स, एक और पॉइंट जिसे स्टडी करना काफी जरूरी है वो ये कि आज जो प्राइस टू अर्निंग हमें दिख रहा है ये भी एक्यूरेट नहीं है, क्योंकि प्राइस टू अर्निंग का फार्मूला होता है current stock price divided by trailing 12 months का ईपीएस। तो स्टॉक प्राइस को मैंने यहां पर कैलकुलेटर पर टाइप कर लिया है एंड वेयर एज जो ट्रेलिंग 12 मंथ्स का ईपीएस है वो हमें यहां पर देखने को मिल जाएगा एंड वो है 1192। तो इसे अगर हम डिवाइड करें 1192 से तो प्राइस टू अर्निंग निकल कर आता है 1.46 का। लेकिन अगर हम क्वार्टरली रिजल्ट्स देखें तो यहां पर हमें देखने को मिलेगा कि क्वार्टर वन में अदर इनकम से कंपनी के पास 7370 करोड़ आए हैं बिजनेस की रिस्ट्रक्चरिंग से, एंड ये हर बार आने वाले नहीं हैं। तो इस केस में मार्च 24 में जो क्वार्टरली रिजल्ट्स आए हैं ये जून 24 के क्वार्टरली रिजल्ट्स की जगह भी आइडियल होंगे, क्योंकि मार्च 24 वाले क्वार्टरली रिजल्ट से पहले ही इनका लाइफस्टाइल का बिजनेस डीमर्ज हो चुका था। तो जैसा कि प्राइस टू अर्निंग निकालने के लिए हमें लास्ट के चार क्वार्टर का ईपीएस चाहिए होता है, तो हम क्या कर सकते हैं कि जून 24 में जो ईपीएस आया है इसे इग्नोर करते हैं एंड इसे रिप्लेस कर देते हैं जो मार्च 24 में ईपीएस आया था। तो उन्हें अगर हम ऐड कर दें तो ईपीएस बनता है 120.38 का। तो स्टॉक प्राइस है 1742, इसे हम डिवाइड कर लेंगे 120.38 से, तो प्राइस टू अर्निंग हमारे पास निकल कर आता है 14.47। तो एक्चुअल में ये कंपनी 20 के पी से नीचे ही ट्रेड हो रही है, जो कि इन माई ओपिनियन काफी अंडर वैल्यूड है। जब प्राइस टू अर्निंग कंपनी का इतना कम है तो कंपनी के स्टॉक प्राइस में इतनी करेक्शन क्यों हो रही है? तो उसका जो मुझे पहला कारण दिखता है वो ये कि लास्ट के फाइव ईयर से इस कंपनी के स्टॉक प्राइस में लगातार अपरन देखने को मिला है। तो थर्टीएथ ऑफ जून को इसका लाइफस्टाइल बिजनेस डीमर्ज हो गया, तो ऐसा हो सकता है कि फाइव ईयर्स के रन अप के बाद कुछ प्लेयर्स ने प्रॉफिट बुकिंग की हो। मोरओवर जो नेक्स्ट डीमर्जर होना है उसे टेन मंथ से वन ईयर का समय लग सकता है। तो अगले डीमर्जर से पहले इस स्टॉक में हमें डेफिनेटली कुछ मूवमेंट देखने को मिल सकती है एंड इन माई ओपिनियन कुछ नए प्लेयर्स एंटर भी कर सकते हैं, लेकिन वो कब एंटर करेंगे इतना मुझे भी पता नहीं है। तो अगर क्वार्टरली रिजल्ट्स के दम पर इसका स्टॉक प्राइस रिकवर नहीं करता है तो नेक्स्ट जो बड़ा ट्रिगर मिलेगा वो मिलेगा इनके रियल स्टेट के बिजनेस के डीमर्जर से, एंड उस डीमर्जर का इंपैक्ट स्टॉक प्राइस में कितना पहले दिखना स्टार्ट हो जाएगा इसके ऊपर मैं भी कमेंट नहीं कर सकता। आई होप कि इस बिजनेस के बारे में मैं आपके कई सारे डाउट्स क्लियर कर पाया। अगर आपको लगता है कि मैंने कोई मेजर फैक्टर को मिस किया है जो इस कंपनी के पूरे ओवरव्यू को बदल सकता है, तो वो आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। एंड मेरी स्टडी को देखकर ही आप इन्वेस्ट ना करें, आपको जो भी करना है आप खुद की स्टडी के बेसिस पर करिएगा। फ्रेंड्स, वन हम्बल रिक्वेस्ट, अगर वीडियो यहां तक इंफॉर्मेटिव लगा है तो लाइक जरूर कर दें, इससे आप पर कोई इंपैक्ट नहीं होगा, लेकिन मुझे हार्डवर्क करने के लिए काफी मोटिवेशन मिलेगी। तो अब हम जिस बिजनेस को डिस्कस करने वाले हैं वो एक नहीं, दो नहीं, बल्कि सेवन सेवन हाई ग्रोथ वर्टिकल्स में ऑपरेट करता है। कुछ वर्टिकल्स में इन्होंने नया फोरे भी किया है, तो हम कोशिश करेंगे उन वर्टिकल्स के ग्रोथ फोरकास्ट को भी आपके सामने रखा जाए एंड देन हम स्पेशली वैल्यूएशन वाले एस्पेक्ट को कवर करने की कोशिश करेंगे। तो कंपनी का नाम जियो फाइनेंशियल्स लिमिटेड है, जिस पर फर्स्ट टाइम डीप डाइव हमने इन वाले लेवल्स पर किया था एंड उसके बाद जो नेक्स्ट डीप डाइव किया था वो किया था इन वाले लेवल्स पर। एंड अब हम इस कंपनी को क्यों कवर कर रहे हैं, वीडियो को देखने के बाद आपको वो भी समझ आ जाएगा। जिस नए वर्टिकल्स में कंपनी ने एंटर किया है उसमें फर्स्ट तो लीजिंग का बिजनेस है। तो आखिरकार ये लीजिंग करते किसकी हैं? तो यहाँ हम देख सकते हैं कि लीजिंग प्रेजेंटली हो रही है एयर फाइबर्स की, फोन्स की, लैपटॉप्स की, शिप एंड ईवी बैटरीज की। फर्स्ट शिप इन्होंने लीज पर दे भी दिया है एंड जल्द ही ये solar panels and IT equipments की लीजिंग भी स्टार्ट करने वाले हैं। ये बिजनेस कंपैरेटिवली कम रिस्की माना जाता है क्योंकि एसेट पर ओनरशिप होने के कारण अपने एसेट को कभी भी रिकवर किया जा सकता है। तो आखिरकार ये लीजिंग के बिजनेस में एंटर क्यों किए हैं, उसमें से कुछ डाटा तो हमें यहां पर देखने को भी मिल रहा है। यहां हम देख सकते हैं कि आईटी लीजिंग में जो वर्ल्ड वाइड ग्रोथ हो रही है वो हो रही है 13.2% के सीएजीआर से एंड ये फोरकास्ट अप टू 2032 के हैं। वेरस कंपनी और भी जिन प्रोडक्ट्स की लीजिंग कर रही है वो भी इंडिया में नया है, यहाँ पर ग्रोथ हायर पेस पर रह सकती है। उसके बाद जिन नए वर्टिकल्स में कंपनी ने एंटर किया है, वो किया है ब्लैक रॉक के साथ मिलकर, जिसमें फर्स्ट वर्टिकल है वेल्थ मैनेजमेंट एंड सेकंड है ब्रोकिंग। तो क्या कारण हो सकते हैं इन वर्टिकल्स में एंटर करने का? उसमें फर्स्ट ये कि इंडिया की high net worth and ultra high net worth population last के फाइव ईयर से ट्वेल्व परसेंट के सीएजीआर से ग्रो की है एंड हाई नेटवर्थ पॉपुलेशन जो है ये टेन टू ट्वेल्व परसेंट के सीएजीआर से ग्रो कर सकती है over the next five years. बेरा जो अल्ट्रा हाई नेटवर्थ पॉपुलेशन है ये भी टेन परसेंट के सीएजीआर से ग्रो कर सकती है। तो ये ग्रोथ इंडिया की वेल्थ मैनेजमेंट इंडस्ट्री के लिए एक बड़ा ग्रोथ का कारण हो सकती है। वेरास अगर हम स्टॉक ब्रोकिंग की बात करें तो ये लास्ट के फाइव ईयर्स में ट्वेल्व टू फिफ्टीन परसेंट के सीएजीआर से ग्रो की है एंड ये ग्रोथ कंटिन्यू भी रह सकती है। तो आज इनके अगर टोटल बिजनेस की बात करें तो मार्केट में कितनी तरह की कंपनीज हैं जो इनके बिजनेस में आती हैं, तो जो इनका जियो फाइनेंस लिमिटेड है ये काम करेगा बजाज फाइनेंस लिमिटेड की तरह, जियो इंश्योरेंस ब्रोकिंग काम करेगा पॉलिसी बाजार की तरह, बेरा जो Jio payment solutions and Jio payment banks काम करेगा पेटीएम की तरह, जियो एएमसी काम करेगी एचडीएफसी एएमसी की तरह, उसके बाद जियो ब्रोकिंग काम करेगी जीरोधा या एंजल वन की तरह, जियो वेल्थ मैनेजमेंट काम करेगी आदित्य बिरला कैपिटल या फिर आनंद राठी वेल्थ मैनेजमेंट की तरह। बेराज लीजिंग के जिन वर्टिकल्स में ये एंटर किए हैं वहां पर इनका कोई कंपटीटर ही नहीं है। तो आज इनके बिजनेस के अंदर सेवन हाई ग्रोथ पोटेंशियल वाले बिजनेस हैं एंड रिलायंस की कोशिश रहती है कि मार्केट को डिस्टर्ब किया जाए and one of the leadership position hold की जाए, जिसका हिंट हमें रिलायंस के energy business, retail business and telecom business से भी मिलता है। एंड ये ऐसा कैसे कर पाते हैं? क्योंकि एक बड़ा कॉन्ग्लोमरेट होने के कारण इनके पास बड़ी कैपिटल रहती है, जिनसे ये बड़े इंडस्ट्री टाइकून्स को हायर कर पाते हैं एंड क्विकली अपने प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज की पोजीशनिंग कर पाते हैं। साथ ही में इनके पास अच्छी एक्सपर्टाइज भी रहती है। इनके बिजनेस ज्यादातर इंडस्ट्रीज में ऑपरेट करते हैं, इनसे इनके बिजनेस को म्यूचुअली सपोर्ट भी मिलती है। तो जियो फाइनेंशियल्स को रिलायंस रिटेल से भी हेल्प मिल सकती है, जिनके पास ऑलरेडी 304 मिलियन रजिस्टर्ड कस्टमर्स हैं, एंड रिलायंस टेलीकॉम से भी मिल सकती है, जिनके पास अप्रॉक्सीमेटली 482 मिलियन सब्सक्राइबर्स का बेस है। तो आज इनके कितने बिजनेस स्टार्ट हो चुके हैं, तो इसके लिए अगर हम ज्यादा रिसर्च ना भी करें, सिर्फ हम जियो फाइनेंस का मोबाइल ऐप ओपन कर लें तो हमें देखने को मिलेगा कि इनका फाइनेंस वाला बिजनेस स्टार्ट हो चुका है, इंश्योरेंस ब्रोकिंग वाला बिजनेस भी स्टार्ट हो चुका है, पेमेंट सॉल्यूशंस वाला बिजनेस भी स्टार्ट हो चुका है एंड पेमेंट्स बैंक वाला बिजनेस भी स्टार्ट हो चुका है। एंड सेम ही हमें इनके प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में भी देखने को मिल जाता है। यहां पर इनके पास इंटरेस्ट से कुछ इनकम आई है एंड वो है 938 करोड़। उसके बाद फी एंड कमीशन से कुछ इनकम आई है एंड वो आई है 152 करोड़ एंड डिविडेंड से कुछ इनकम आई है एंड वो आई है 217 करोड़। एंड डिविडेंड से इनकम इसलिए आई है क्योंकि इनके पास रिलायंस इंडस्ट्रीज की 6% ऑफ होल्डिंग है। एंड लीजिंग का बिजनेस भी स्टार्ट हो चुका है, जैसे कि हमने डिस्कस किया ही है। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट आता है कंपनी का प्राइस टू अर्निंग, जो कि देखने में काफी हायर देखने को मिल रहा है, जो है 139 का। लेकिन अगर हम कंपनी की बैलेंस शीट में जाएं तो हमें देखने को मिलेगा कि रिजर्व्स बढ़कर हो चुके हैं one lakh thirty two thousand seven hundred ninety four crore, जो कि मार्च 23 के कंपैरिजन में बढ़े हैं। एंड कैश इक्विवेलेंट्स भी 6000 से बढ़कर 10,960 करोड़ हो चुके हैं। तो पहली बात तो जिस कंपनी के पास 1,50,000 करोड़ के अप्रॉक्स एसेट्स ही हो, उसके लिए 2,19,632 करोड़ की मार्केट कैप ज्यादा नहीं है। एक और इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट जिसके ऊपर हम अपने कई सारी वीडियोस में बात कर चुके हैं, वो है बुक वैल्यू।
एंड इस कंपनी की बुक वैल्यू है 219। तो बुक वैल्यू का ये मतलब है कि कंपनी के जितने असेट्स हैं उसमें से सारी लाइबिलिटीज को माइनस कर दिया जाए तो पर शेयर के हिसाब से उन असेट्स की वैल्यू क्या आएगी, तो इस कंपनी के केस में आएगी 219। तो फ्रेंड्स ये जो करंट प्राइस है 346, इसको अगर हम डिवाइड कर दें बुक वैल्यू से जो है 219, तो हमारा प्राइस टू बुक वैल्यू निकल कर आ जाता है and price to book value है 1.58। बेरा जो बजाज फाइनेंस का प्राइस टू बुक वैल्यू है वो है 6.02। तो प्राइस टू बुक वैल्यू जितना कम रहता है उतना इन्वेस्टर्स के फेवर में रहता है, क्योंकि वहां हमारी इन्वेस्टमेंट ज्यादा सेफ मानी जाती है। क्योंकि अगर हम एक शेयर के लिए 346 पे कर रहे हैं तो उस एक शेयर के नाम पर 219 रुपीस के असेट्स भी हैं। इसलिए कंपनी की प्राइस टू अर्निंग को बहुत ज्यादा डिसाइडिंग फैक्टर नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि कंपनी के कई सारे बिजनेस ने ऑपरेशन करना जस्ट स्टार्ट ही किया है। एंड जैसे जैसे कंपनी के ऑपरेशन से रेवेन्यू जनरेट होना स्टार्ट होगी, अच्छे नेट प्रॉफिट्स आना स्टार्ट होंगे, तो या तो ये प्राइस टू अर्निंग ड्रास्टिकली नीचे आएगा या तो स्टॉक प्राइस ऊपर जाना चाहिए। स्टॉक प्राइस भी अप्रैल 24 में 387 का हाई लगाने के बाद प्रेजेंटली कंसोलिडेशन में है। एंड इसलिए इन माई ओपिनियन जो लोग इन लेवल्स पर एंट्री नहीं ले पाए हैं वो इस कंसोलिडेशन में इस स्टॉक को स्टडी कर सकते हैं। पर आपको खुद की स्टडी भी करनी है, सिर्फ मेरी स्टडी के बेस पर इन्वेस्टमेंट डिसीजन नहीं लेना है, क्योंकि मैं SEBI रजिस्टर्ड नहीं हूं। तो वीडियो को अगर आपने यहां तक देखा है तो मेरी मोटिवेशन के लिए वीडियो को लाइक जरूर करिए, चैनल को भी आप डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए and SEBI registered research analyst द्वारा डायरेक्ट स्टॉक आइडियाज के लिए आप Univest को यूज कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।